आज का अंतर ज्यान संगीत सीखने वाले किसी व्यक्ति से पूछो तो वह सहज बताएगा कि सरगम की बात आती है तो सा उसका घर है वह जब रे, ग, म, प, ध, नी की ओर जाता है तो वह अपने इस घर से बाहर निकलता है बाहर निकलते हुए उसे एक तनाव महसूस होता है जाहिर है घर के बीटर जो सुकून है वो बाहर नहीं मिल सकता इसी तरह सांस हमारा घर है हम जब भी अपना सारा ध्यान और बोध सांस लेने पर लाएंगे और पूरी सज़कता से भर कर सांस लेंगे तो हमें वही सुकून मिलेगा जो संगीत सीखने वाले को सार कारियाद करते हुए मिलता है सांस को जितना भूलेंगे मन उतना ही विचलित होगा ब्रह्म ज्यान के इस उजाले को दूसरों के जीवन में भी फैलाएं